सलाम उलेकुम फ्रेंड्स आज हमारी इमा बनाने जा रही हैं तिल की एक ऐसी मिठाई जो हल्दी के साथ साथ बहुत ही टेस्टी भी है तो यहाँ पे हमने 800 ग्राम तिल लिये हैं जिने हमें रोस्ट कर लेना है और जब यह तिल भुन जाएं तब हमें इने रूम टेंपरेचर तक ठंडा कर लेना है अब यहाँ पे हमने एक पैन में 500 ग्राम मावा लिया है जिसे हमें मेल्ट कर लेना है अब यहाँ पे इन में से आधे तिल हम पीस लेंगे इन तिलो का हमें एक दरदरा पाउडर बना लेना है अब यहाँ पे मावे में हमने 100 ग्राम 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 अड़ करा है और यहाँ पे हमने काजू, वदाम, पिस्ता और घिसा हुआ नारियन अड़ करा है आप चाहें तो इसमें और भी ड्राइ फ्रूट्स अड़ कर सकते हैं और यह जो तिल का पाउडर था अब हमें इसे अड़ करके मिक्स कर लेना है और जब यह थोड़ा सा भुण जाए तब हम इसमें थोड़े से साबुत सीड भी आड़ कर देंगे अब हमें इसे अलग प्लेट में निकाल लेना है और प्लेट में निकालने के बाद हमें इसे ठंडा कर लेना है रूम टेंपरेचर तक यहां पर हमने इलाइची पाउडर लिया है जिसे हम इस पर आड़ कर दें के मिक्स कर लेंगे जब यह आपके हातों पे गरम ना लगें तब आप इसके रोल बढ़ाना स्टार्ट करिए इसके लिए हमने अपने हातों को पहले घी से ग्रीस कर लिया है अब हम इसके रोल बना लेंगे जब रोल तयार हो जाए तब हमें उसे तिल में लपेट लेना है जो तिल हमने बचाए थे ये रोल बनके तयार है अब हम इने पीसेज में काट लेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट में ये जरूर बताइएगा कि ये आपको वीडियो कैसी लगी हमारी वीडियो को आखर तक देखने के लिए शुक्रिया